हाँ तो भैया जी स्वागत है हमारा और एक ब्रांड न्यू वीडियो पर। तो दोस्तों अगर आपके पास एक एयरटेल का सिम है और आपका एयरटेल का इंटरनेट बहुत ज़्यादा स्लो चल रहा है और आपका फ़ोन में नेटवर्क भी ठीक नहीं आ रहा है, जिसके लिए दोस्तों आपका जो इंटरनेट स्पीड है वो इतना ज़्यादा स्लो है कि आप कोई भी काम को ठीक ठाक नहीं कर पा रहे हो, तो दोस्तों आप इस वीडियो को बिना स्किप करके पूरा एंड तक वॉच कीजिए, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में हम आपके लिए इस मंथ का लेटेस्ट apn सेटिंग लेके आए हैं। इस high speed latest apn setting को सेट करके आप आपका एयरटेल का इंटरनेट स्पीड को बहुत ज़्यादा फास्ट कर सकते हैं। तो कृपया करके आप इस वीडियो को बिना स्किप करके पूरा इन तक वॉच कीजिए और इसी तरह का और भी हेल्पफुल वीडियो सबसे पहले पाने के लिए आप इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों एयरटेल का हाई स्पीड apn सेटिंग को सेट करने के लिए सबसे पहले आपका मोबाइल का मेन सेटिंग पर आपको चले जाना है। जाने के बाद आपको यहाँ पर SIM cards and mobile network करके एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो आपको इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपका सामने दो सिम शो हो जाएगा। इनमें से आपका जो एयरटेल का सिम है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नीचे आपको एक्सेस पॉइंट नेम्स करके एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो आपको इस एक्सेस पॉइंट नेम्स का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। तो इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद आपका फोन का जो पुराना apn है वो यहाँ पर शो हो जाएगा। उसको आपको यहाँ पर रीसेट का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके रीसेट कर लेना है और उसके बाद न्यू apn सेटिंग सेट करने के लिए जो ऑप्शन दिया हुआ है इस प्लस आइकन के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका सामने एक एम्प्टी फॉर्म दे देगा, तो इस फॉर्म को दोस्तों फिलअप कर लेना है मेरा वीडियो को देख के। उसके बाद ही आपका इंटरनेट स्पीड बहुत ज्यादा फास्ट हो जाएगा। तो सबसे ऊपर जो आपको यहाँ पर नेम का ऑप्शन दिख रहा है, इस नेम का ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर टाइप करना है दोस्तों एयरटेल। एयरटेल का ए कैपिटल लेटर पे होगा। एयरटेल लिखने के बाद एक स्पेस देना है और स्पेस देने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर कैपिटल लेटर पे एक्स टाइप करना है। एक्स टाइप करके और एक स्पेस देना है और आपको यहाँ पर 5G type करना है। 5G का जो जी है वो कैपिटल लेटर पे होगा, तो एयरटेल एक्स फाइव जी लिख के आपको यहाँ पर ओके कर देना है। देने के बाद उसके नीचे है दोस्तों apn, तो इस apn का ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर टाइप करना है स्मॉल लेटर पे Airtel dot in slash five G. यहाँ पर दोस्तों इस तरीके से सारा लेटर लिख के आपको ओके कर देना है। देने के बाद उसके नीचे है प्रॉक्सी ए not set रहेगा, उसके नीचे है port A B not set रहेगा, उसके नीचे है यूजर नेम, तो आपको इस यूजर नेम का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। और यूजर नेम का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर भी आपको सारा लेटर स्मॉल लेटर पे टाइप करना है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर एयरटेल टाइप करना है। एयरटेल लिखने के बाद इसके साथ आपको फाइव जी टाइप करना है।
फाइव जी लिखने के बाद दोस्तों इसके साथ आपको I N D type करना है। सारा लेटर एक साथ इस तरीके से स्मॉल लेटर पे लिखने के बाद आपको यहाँ पर भी ओके कर देना है। ओके करने के बाद उसके नीचे है पासवर्ड एंड सेट रहेगा, उसके नीचे है सर्वर, तो आपको इस सर्वर का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर स्मॉल लेटर पे टाइप करना है W W W dot Airtel dot in, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर भी हम लोग एयरटेल का खुद का सर्वर यूज करने वाला है। तो करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ओके कर देना है। देने के बाद नीचे कुछ ऑप्शन है जैसे कि M M S C, M M S proxy, M M S port, M C C and M N C. इनमें से कोई भी ऑप्शन को आपको बिल्कुल चेंज नहीं करना है। नीचे जो दो ऑप्शन दिख रहा है M C C and M N C, ये दो ऑप्शन आपका एरिया का हिसाब से अलग-अलग सेट हो जाएगा, तो इस ऑप्शन को भी आपको बिल्कुल छेड़छाड़ नहीं करना है। उसके नीचे है ऑथेंटिकेशन टाइप करके एक ऑप्शन यहाँ पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर पीएपी ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। करने के बाद उसके नीचे है apn टाइप का ऑप्शन, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर स्मॉल लेटर पे डिफॉल्ट टाइप करना है। डिफॉल्ट टाइप करके आपको ओके कर देना है। देने के बाद उसके नीचे है apn प्रोटोकॉल, यहाँ पर क्लिक करके आपको I P V four oblique I P V six का ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। करने के बाद उसके नीचे है apn रोमिंग प्रोटोकॉल का ऑप्शन, यहाँ पर भी क्लिक करके आपको I P V four oblique I P V six का ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। करने के बाद दोस्तों उसके नीचे आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग देखने को मिल जाएगा बी आर आर, तो आपको इस बी आर आर का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों सबसे ऊपर आपको यहाँ पर अनस्पेसिफाइड करके एक ऑप्शन टिक देखने को मिल जाएगा, तो इस ऑप्शन को आपको यहाँ पर अनटिक कर लेना है। तो अनटिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो जो ऑप्शन को मैं यहाँ पर सिलेक्ट करूंगा आपको भी आपका फोन में सारा ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना। तो दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पर L T E, H S P A P, H S P A, H S U P A, H S D P A, U M T S E D G E G P R S, E H R P D, E V D O B, E V D O A, थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है, one x R T T, इतना सारा ऑप्शन को आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों अगर इतना सारा ऑप्शन को सिलेक्ट करने के बाद अगर आपका फोन में apn सेव नहीं हो रहा है तो आप यहाँ पर सिर्फ एल टी ई ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना। करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ओके कर देना है। ओके करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर करना क्या है, नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा M V N O type करके, तो आपको इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर नन ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। करने के बाद दोस्तों यहाँ पर सारा फॉर्म हो चुका है फिलअप, तो आपको इस फॉर्म को सेव का ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके सेव कर देना है। सेव करते आपका सामने एयरटेल सिम का एक high speed new APN show हो जाएगा, तो इस apn को आपको सबसे पहले सिलेक्ट कर लेना है और आपको ऐसे एकदम बैक आ जाना है। आने के बाद दोस्तों आप आपका मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कर लेना, उसके बाद आप आपका डाटा ऑन करके इंटरनेट चलाना देखना, आपका इंटरनेट का स्पीड बहुत ज़्यादा फास्ट चलना शुरू कर दिया है। तो आपका इंटरनेट का स्पीड कितना दे रहा है नीचे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना।
अगर इस वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लेना इसी तरह का और भी हेल्पफुल वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ अगला कोई नया वीडियो लेके। Thanks for watching my video.